बदलते हुए समय में हमें अपनी भाशाएं बचानी भी है और उनका संवर्धन भी करना है अब मैं आपको जारखन के एक आदिवासी गाउं के बारे में बताना चाहता हूँ इस गाउं ने अपने बच्चों को मात्रु भाशा में सिक्षा देने के लिए एक अनूठी पहल की है मंगलो गाउं में बच्चों को कुडुक भाशा में सिक्षा दी जा रही है इसकूल का नाम है कार्तिक उराउं आदिवासी कुडुक स्कूल इसकूल में 300 आदिवासी बच जिसे तोलंग सी की नाम से जाना जाता है ये भाषा धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही थी जिसे बचाने के लिए इस समुदाय ने अपनी भाषा में बच्चों को सिक्षा देने का फैस्खला किया है इस स्कूल को शुरू करने वाले अर्विन उराओ कहते हैं कि आधिवासी बच्चों को अंग्रेजी भाषा में दिक्कत आती थी इसलिए उन्होंने गाउं के बच्चों को अपनी मात्रू भाषा में पढ़ाना शुरू कर दिया उनके इस प्रयास से बहतर प्रणाम मिलने लगे तो गाउंवाले भी उनके साथ जुर गए अपनी भाषा में पढ़ाई की वज़ा से बच्चों के सिखने की गति भी तेज हो गई है हमारे देश में कई बच्चे भाषा की मुश्किलों की वज़त से पढ़ाई बीच में ही छोड़ देते थे ऐसी परेशानियों को दूर करने में नई राष्टिय शिक्षानीती से भी मदद मिल रही है हमारा प्रयास है कि भाषा किसी भी बच्चे की शिक्षा और प्रगति में बाधा नहीं बननी चाहिए